Hello everyone, welcome to fine art study. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे वेस्टर्न आर्ट से संबंधित टॉपिक नवप्रभाववाद के बारे में। इससे पहले हम प्रभाववाद के बारे में वीडियो बना चुके हैं। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो आज इस वीडियो में हम नवप्रभाववाद के बारे में बात करेंगे। तो देखिए, जब प्रभाववाद था तो उसमें कई कलाकार ऐसे थे जिनको प्रभाववाद में काफी कमियां नजर आई थी। कोई भी चीज कभी भी परफेक्ट नहीं होती। तो इसी तरह जब प्रभाववाद में कुछ कमियां देखकर कई चित्रकारों ने अपनी तरफ से एक अपने जो नए नए प्रयोग हैं वो शुरू कर दिए थे। और इन जो चित्रकार थे, ऐसे करने वाले चित्रकारों में जॉर्ज सोरा का नाम सबसे मेन है, जिन्होंने कि अपनी तरफ से जो प्रयोग करना है वो शुरू कर दिए। और उन्होंने जो ये नई शैली जो प्रयोग किए तो उनकी इस नई शैली को ही नवप्रभाववाद का नाम दिया गया। तो इसके जो प्रेरणा है, नवप्रभाववाद के प्रेरणा है, वो जॉर्ज सोरा को ही माना जाता है। तो जॉर्ज सोरा इसके प्रेरणा थे। बात करते हैं नवप्रभाववाद के प्रथम चित्र के बारे में। तो प्रथम चित्र जो है वो था स्नानस्थल। तो देखिए, प्रभाववाद से ही असंतुष्ट होकर, प्रभाववाद में से असंतुष्ट होकर जो रेनवार थे उन्होंने भी जो मानव आकृति थी उनको ठोस रूप में चित्रित किया था। और फिर उसका जो पहला ठोस रूप में चित्रित करके उनका जो पहला चित्र था स्नानमग्न युवतियां, वो बनाया था। और ठीक उसी समय में जो जॉर्ज सोरा थे उन्होंने भी सेम सब्जेक्ट को लेकर अपना ये चित्र स्नानस्थल इसको बनाना शुरू किया था। लेकिन रेनवार की और जॉर्ज सोरा की जो बनाने का स्टाइल था, जो शैली थी, वो बिल्कुल अलग थी। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं स्नानस्थल। इस टाइप के जो चित्र हैं वो नेट के एग्जाम में मोस्टली पूछे जाते हैं कि जैसे कोई भी एक पेंटिंग दे दी जाती है उससे संबंधित कि वो कब बनी थी, किस पर बनी है, किस मीडियम में बनी है, किस साइज में, कहाँ संग्रहित है। तो इस टाइप से क्वेश्चन नेट के एग्जाम में काफी पूछे जाते हैं। तो ये देखिए 1884 में बनी थी, ऑयल ऑन कैनवास पर है और ये लंदन में संग्रहित है। नेशनल गैलरी जो लंदन है वहां पर ये संग्रहित है। उसके बाद देखिए, फेलिपेनिया जो थे उन्होंने सोरा की कला को नवप्रभाववाद का नाम दिया था। और जो वो नवप्रभाववाद है उसमें मुक्त तुलिका संचालन के स्थान पर नवप्रभाववादी चित्रकारों ने विशुद्ध रंगों के द्वारा, बिंदुओं द्वारा रंगांकन प्रारंभ किया था। क्योंकि देखिए, ये जो प्रभाववादी थे तो उनका जो उन चित्रकारों का जो जब वो चित्र बनाते थे तो उनका तुलिका संचालन मुक्त और एकदम स्वच्छंद था। ठीक है, जब प्रभाववादी चित्र थे तो उनमें वस्तुओं और आदमियों या फिर मनुष्यों की जो आकृतियां बनाई जाती थी, वो जो वातावरण होता था उनमें एकदम से ये मतलब घुल मिल कर जो अस्पष्ट हो जाती थी, वो मतलब बिल्कुल साफ नहीं दिखाई देती थी। लेकिन जब सोरा जब चित्र बनाते थे वो हल्के और जो गहरे रंग है उनको अलग अलग करके जो बिल्कुल बैलेंस, एकदम बैलेंस में वो बनाते थे। और मनुष्य की जो आकृतियां या कोई भी जब वो शेप देते थे तो उसको जो ज्यामितीय रूप होता है, ज्योमेट्रिकल शेप्स होती है, तो उसमें वो बनाते थे। उनकी जो आकृतियां हैं वो काफी स्पष्ट दिखाई देती थी, ठीक है। और इसी जो नवप्रभाववाद है इसे बिंदुवाद या विभाजनवाद भी कहते हैं। इसके अगर प्रमुख कलाकार देखें तो इसके प्रमुख कलाकार जॉर्ज सोरा, पॉल सिन्याक, मॉक्सिमिलिया ल्यूस और ऑनरी थे, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं जॉर्ज सोरा के बारे में। तो जॉर्ज सोरा जो थे उनका जन्म 2 दिसंबर 1859 को पेरिस में हुआ था। जॉर्ज सोरा की मृत्यु 29 मार्च 1891 में हुई थी। और इन्होंने जो कला अध्ययन है वो किया था, इनकी एजुकेशन वो अकोल द बाजार से हुई थी। उसके बाद इनके जो चित्रों की विशेषता थी वो थी विशुद्ध मूल रंगों के अमिश्रित और छोटे धब्बों से रंगांकन। जो गोगवा थे उन्होंने सोरा की कला को नाम दिया था छोटा हरा रसायन विशारद, और इनकी सोरा की ही अंकन पद्धति को उन्होंने रिप्पी पॉइंट का नाम दिया था। देखिए सोरा के बारे में कहा जाता है कि वो उन चित्रकारों में से एक थे जो कि अपने विचार के पक्के होते थे। मतलब वो कोई भी काम करने से पहले उसको मतलब कोई भी काम जब वो करते थे तो उससे पहले वो उसकी पूरी एक इमेजिनेशन बना लेते थे कि मुझे इस टाइप से ये काम करना है, और उसके बाद ही वो उसको प्रारंभ करते थे, उसको शुरू करते थे। जब वो 18 साल के थे तब उन्होंने पुंस, अंग्र, राफेल और होलबाइन के चित्रों की अनुकृतियां बनानी स्टार्ट कर दी थी और वो पुंस को तो वो अपना आदर्श मानते थे। उसके बाद देखिए कि सोरा की जो कला शैली है उसके तीन पहलू थे। फर्स्ट की बात करें तो आकारों की सरलीकृत ज्यामितीय ठोस रूप व गहरे रंग का विरोध मुक्त प्रयोग। सेकंड देखते हैं, सेकंड है भिन्न आकारों का एक दूसरे से सुसंगत समन्वय, और थर्ड है रंग संबंधी सिद्धांतों के अनुसार मूल रंगों का समाकार और बिंदुओं में रंगांकन। और इनका एक फेमस कथन है कि चित्रण जो है वो खुदाई के समान है। जॉर्ज सोरा ने जो उनकी अंकन पद्धति थी, जो कला शैली थी, उन पर उन्होंने वैज्ञानिकता पर अधिक बल दिया था और इसी वजह से कई कलाकार थे जो कि उनसे निंदा करने लगे थे। जॉर्ज सोरा के जो चित्र थे उन पर पुंस के साथ साथ जापानी कला का भी प्रभाव था। उसके बाद देखिए 1884 में ग्रांड जॉन्त द्वीप में रविवारीय अपराध चित्र जो है वो आरंभ किया था। ये 1884 में इन्होंने स्टार्ट किया था और 1886 में इसे पूर्ण किया था। ये एक ही चित्र है, देखिए ग्रांड जॉत द्वीप में रविवारीय अपराध, ठीक है। और इस चित्र को उन्होंने सेलो दे ओंदेपाद में प्रदर्शित किया था।
और इस चित्र को देखिए, जब ये चित्र उन्होंने बनाया था तो इसको चित्र को बनाने से पहले इसके अभ्यास के लिए उन्होंने पेंसिल, तेल रंग, पेन और कलर जो है उनसे लगभग 250 250 के लगभग उन्होंने अध्ययन के जो अध्ययन चित्र है वो बनाए थे। इस चित्र को देखकर एक जो कला समीक्षक थे यूइमा, उन्होंने कहा भी था कि इस चित्र के ऊपर ऐसा लग रहा है कि जैसे रंगीन मक्खियां बैठी हुई हैं, अगर आप इनको हटा दो तो आपको लगेगा कि इसके नीचे कुछ भी नहीं है, बिल्कुल ये प्लेन, बिल्कुल प्लेन है कि इसमें ना कोई विचार है ना कुछ इसमें तुक है, कुछ भी इस चित्र में नहीं है। तो इस चित्र के पूर्व अभ्यास में इन्हें लगभग 250 चित्र बनाए थे। इसके अलावा देखिए ब्रसेल्स में आयोजित एक नव कलाकारों की प्रदर्शनी हुई थी, जिसमें नव प्रदर्शनी थी ले वर्क के नाम से। उसमें सोरा ने पिसारो व सिन्याक के साथ अपनी जो कलाकृतियां हैं उनको प्रदर्शित किया था। वो जो प्रदर्शनी है वो भी काफी फेमस हुई थी। और इनके अगर प्रमुख चित्र की बात करें तो वो है सर्कस, श्रृंगार, मंच नृत्य। तो इनका जो श्रृंगार चित्र है वो एक व्यक्ति चित्र है जिसमें कि जो मादलेन है वो मादलेन नाम की एक महिला का चित्र है जो कि उनकी पत्नी थी। और इनके अगर अन्य चित्र में देखें तो इन्होंने जो अभ्यास चित्र हैं वो काफी संख्या में बनाए थे। किसी भी चित्र को बनाने से पहले जो अभ्यास के रूप में इन्होंने जो स्केच वगैरह बनते हैं इस टाइप से, और जो सागर के दृश्य होते हैं, नदी किनारों के, सागर के किनारों के, और जो रेखा चित्र होते हैं, तो इस टाइप के चित्र इन्होंने काफी संख्या में बनाए थे। इसके बाद देखिए नेक्स्ट बात करते हैं पॉल सिन्याक के बारे में। तो जो पॉल सिन्याक थे वो उनका जन्म 1863 में हुआ था और 1935 में इनकी डेथ हुई थी। वैसे तो नवप्रभाववाद में काफी कलाकार थे, लेकिन जो सबसे फेमस थे, जो सबसे मेहनती सदस्य माने जाते हैं तो वो थे सिन्याक थे। तो जब जॉर्ज सोरा की डेथ हो गई थी तो उसके बाद जो सिन्याक थे उन्होंने ही नवप्रभाववाद का नेतृत्व किया था। और 1889 में इनकी एक पुस्तक प्रकाशित हुई थी दोजेन द्रेलाका ओ Neo Impressionism. इनका जो फेमस कथन है वो था कि कलाकार जिन रेखाओं द्वारा रचना करना चाहते हैं उनको निश्चित करें, जिन रंगों व छटाओं की योजना करना चाहते हैं उनकी पूर्व कल्पना करें। ठीक है, सोरा के बाद सिन्याक ने ही नवप्रभाववाद का नेतृत्व किया था। 1908 से ये सोसिएते दे ओंदेपादा की जो थे उनके ये अध्यक्ष रहे थे। सिन्याक की अंकन पद्धति सोरा से अधिक स्वच्छंद बोल सकते हैं, मुक्त थी।
ठीक है, और इनके जो चित्र थे, ये चित्र में मोटी लकीरों के जो मोटी लकीरें होती थी, जो आउटलाइन होती थी, तो मोटी आउटलाइनों का ये प्रयोग करते थे और ये सोसिएते दे अंदेपादा के अध्यक्ष थे। जब 1884 में जो प्रदर्शनी लगी थी उसमें सोरा का जो परिचय है वो पॉल सिन्याक से हुआ था। उस टाइम पे ये दोनों आपस में मिले थे। तो उसके बाद ही इन दोनों ने आपस में मिलकर जो नवप्रभाववाद था उसको इन्होंने आगे ले जाने के लिए मेहनत की थी। तो अगर हम इस हिसाब से कहें तो इन दोनों ने नवप्रभाववाद को बनाने में, उसको डेवलप करने के लिए बराबर मेहनत की है। तो अगर इनका श्रेय, नवप्रभाववाद को बनाने का श्रेय अगर हम दोनों को बराबर दें तो इसमें कोई दो राय नहीं है। तो ये थी हमारा आज का टॉपिक। I hope कि आपको अच्छा लगा होगा और साथ ही हेल्पफुल भी होगा। अगर अच्छा लगे तो चैनल को लाइक।